हेलो Namaskar Doston, आप लोगों का आपके YouTube channel MSKBM institute में स्वागत है। सबसे पहले आप लोगों को शिक्षक दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। और इसी शिक्षक दिवस पे देखिए जितने भी polytechnic के स्टूडेंट थे जो इंतज़ार कर रहे थे कि हम लोग का काउंसलिंग का डेट कब आएगा, रिजल्ट तो आ चुका है लेकिन अभी तक आप लोगों का काउंसलिंग का डेट रिलीज़ नहीं हो रहा था। तो इस पाँच सितंबर को ही यदि हम बात करते हैं तो JCECEB के साइट पर आपका काउंसलिंग का डेट रिलीज कर दिया गया है कि काउंसलिंग कब से कब होगा और कितना शुल्क लगेगा। यदि हम बात करते हैं जो रजिस्ट्रेशन का शुल्क होगा वो कितना लगेगा, फिर हम लोग उसको कब तक वेरीफाई मतलब एडिट कर सकते हैं जो हम काउंसलिंग जो हम लोग अपना चॉइस भरेंगे उसे, ठीक है। तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो में बने रहिए, आपको एक एक करके सारी जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो जो हम लोगों का एग्ज़ाम हुआ था, आपको पता होगा ये जो polytechnic के एग्ज़ाम हुए थे वो हुए थे उन्नीस छः दो हज़ार बाईस को। इसका रिजल्ट घोषित किया गया था नौ सात दो हज़ार बाईस को जारी कर दिया गया था, लेकिन काउंसलिंग से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो आज है पाँच सितंबर 2022, उसे उसके लिए जो साक्षात्कार होगा हम लोग का काउंसलिंग होगा पहले राउंड के लिए उसका डेट आ चुका है। और सबसे पहले मैं बता दूं आपका जो ये काउंसलिंग होगा वो काउंसलिंग ऑनलाइन होने वाली है। तो इसमें जो जो polytechnic कॉलेज में एडमिशन के लिए मतलब एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो आप काउंसलिंग करवाइएगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा पहला काउंसलिंग का डेट आपके पास आ चुका है और आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि कितने सीट हैं और कितने सीट नहीं हैं। ये आप JCECEB के साइट पर जाकर डाउनलोड कॉलम पर देख सकते हैं कि polytechnic में एडमिशन लेने के लिए कितने सीट अवेलेबल हैं 2022 और 23 इस वर्ष के लिए, ठीक है। अब यदि यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि ये जो आपका काउंसलिंग होगा वहाँ पे क्या-क्या हम लोगों को ज़रूरत पड़ेगा और क्या क्या डेट है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको कि ये जो काउंसलिंग का डेट है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इस डेट को अंडरलाइन कर लीजिएगा। जो काउंसलिंग का डेट है, रजिस्ट्रेशन करने का जो स्टार्टिंग डेट है और चॉइस फिल करने का जो डेट है सीट अलॉटमेंट के लिए, वो है सात सितंबर से स्टार्ट होने वाला है, सात नौ दो हज़ार बाईस, मतलब परसों से आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा। और जो काउंसलिंग का लास्ट डेट है यदि हम बात करते हैं तो चॉइस फिलिंग के लिए मतलब आपको कौन-कौन सा कॉलेज चाहिए उसका लास्ट डेट है तेरह सितंबर। और यदि आपको इसमें से कोई चेंज करना है, एडिट करना है आपका जो चॉइस है उसमें, तो उसके लिए डेट रखा गया फोर्टीन एंड फिफ्टीन। यदि हम बात करते हैं तो फिफ्टीन तारीख को आपका ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा, आप कोई जिस चॉइस को फिल किए हैं वो ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद आपका सीट अलॉटमेंट लिस्ट आएगा कि आपको कौन-कौन सा कॉलेज मिला, कौन-कौन सा नहीं मिला। ये होगा बीस सितंबर को और आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं कि आपका जो अलॉटमेंट लेटर जिसे हम लोग बोलते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिला वो 21 से 28 तक आप उसको अलॉटमेंट करा सकते हैं और उसका वेरिफिकेशन आपको कराना पड़ेगा। जिस कॉलेज में आपको मिला है उस कॉलेज में जाकर वेरीफाई कराना पड़ेगा और उसका भी जो आपका डेट है वो 21 से 28 सितंबर ही रखा गया है। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोग जा सकते हैं polytechnic 2022 के लिंक पर और वहाँ से आप लोग यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं। आप ध्यान रखिएगा कि आपका जो चॉइस फिलिंग है सीट का, आप जितना मन उतना कॉलेज भर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आपको चॉइस फिल करते समय अच्छे से और सावधानी से भरना है। आपका जिस हिसाब से रैंक आया है उसी हिसाब से कॉलेज का चयन करना है ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिल सके। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए, इसलिए बोल दिया गया है कि जो मार्ग निर्देशिका दी गई है, मतलब किस तरह से रजिस्ट्रेशन करवाना है, किस तरह से क्या करना है, उसके बारे में जो विवरण दिया होगा उसे एक बार पढ़ लेना है। और आपको विकल्प भरने की कोई प्रतिबंध नहीं है, तो आप विकल्प बहुत ज़्यादा भर सकते हैं। ठीक है, वो आपके ऊपर रखा गया है। और यहाँ पे एक ध्यान रखना है कि आपका जो एडिटिंग होगा, मतलब जो चॉइस फिलिंग है वो 14 और 15 सितंबर तक होगा। अब यदि लॉक मतलब एडिट नहीं करते हैं तो 15 सितंबर को ऑटोमेटिक इसे लॉक कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से कुल मिलाकर बात यह है कि आपका 7 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है और ये कब तक चलेगा, यदि हम बात करते हैं तो 13 सितंबर तक चलेगा। उसके बाद आप 14 और 15 को क्या कर सकते हैं, 14 और 15 को आप इसमें एडिट कर सकते हैं चॉइस में। ट्वेंटियथ को आपको अलॉट कर दिया जाएगा और 21 से लेकर 28 तक आपको उसे डाउनलोड करके यदि हम बात करते हैं तो आप वेरीफाई कराना जाना पड़ेगा आपको जो कॉलेज मिलेगा। ठीक है, अब इसकी यदि हम बात करते हैं शुल्क की, कितना यदि हम बात करते हैं तो कितना फ़ी लग रहा है, तो साक्षात्कार शुल्क की यदि हम बात करते हैं तो आप किसी भी थ्रू कर सकते हैं पेमेंट, क्रेडिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, यूपीआई या नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, जो आपका ये नॉन रिफंडेबल होगा। ठीक है, ध्यान में ये रखना है आपको। तो general, E W S, B C one और बी सी टू सभी के लिए कितना फ़ी रखा गया, फोर हंड्रेड फ़ी रखा गया। एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट्स किसी भी कैटेगरी की हो उसके लिए फ़ी रखा गया टू फिफ्टी रुपीज़ रखा गया। ठीक है, और एक बार यदि आप लोग को कॉलेज मिल जाता है तो आपको सीट आवंटन हेतु मतलब आपको कुछ रुपीज़ वहाँ पे जमा कराना पड़ेगा और वो है आपके पास थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, एक हज़ार रुपये आपको जमा करवाना पड़ेगा कि मैंने ये सीट बुक कर लिया है, हम उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं। ठीक है, तो इस, इस वीडियो में इतना ही। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। फिर से आप लोगों को एक बार शिक्षक दिवस की ढेरों शुभकामनाएं और इसी तरह से वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे तो हमारे चैनल पर बने रहें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपने हमें बहुत धैर्य से सुना, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।